ओम शांति। 30 दिसंबर 2022 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, बाप के गले का हार बनना है, अर्थात पूरा वर्षा लेने का पुरुषार्थ करना है। Aaj ki Murli se हम स्वमान लेंगे, मैं सिद्धि स्वरूप आत्मा हूँ। सिद्धि स्वरूप आत्मा अर्थात बाप के साथ की शक्ति और सर्व शक्तियों का धन समय प्रमाण कर्म में यूज करके हर कर्म में विजयी बनने वाली आत्मा, सिद्धि स्वरूप आत्मा। तो इसका अभ्यास आज सारा दिन करेंगे। गुणों और शक्तियों को यूज करते समय बाबा की याद भी हो, बाबा का साथ भी हो। Aaj ki Murli se चिंतन करेंगे, बाबा राज्य की, धर्म की, संस्था की, घराने की स्थापना किसके आधार पर करता है, कौन-कौन सी धारणाएं हमें करनी है जो बाबा के हम इसमें सहयोगी बने। Aaj ki Murli se पुरुषार्थ करेंगे, बाप के गले का हार बनने के लिए दूरादेशी बनना है और महावीर बनना है। दूरादेशी के Aaj ki Murli में दो अर्थ बताए। दूरादेशी अर्थात दूर देश के रहने वाले, परमधाम निवासी बनो। तो आज बाबा ने दूरादेशी बनने के लिए आज विशेष अटेंशन दिलवाया है कि तुम, तुम दूर देश के रहने वाले हो, ये दुनिया पराया देश है। जब तुम मेरी याद में रहोगे तब तुम वापस मेरी धरनी पर आओगे, अर्थात राम राज्य में आएंगे। तो दूरादेशी बनना अर्थात परमधाम निवासी बनो, बुद्धि योग की दौड़ी लगाते रहो, बाबा को बड़े प्यार से याद करना है। इतना बाबा के साथ लव होना चाहिए। जो प्रेम के आंसू आए, जब प्रेम के आंसू आएंगे तो उन आंसुओं को बाबा कहते हैं वो माला का दाना बनते जाएंगे, एक एक आंसू। तो इसी तरह सारा दिन बाबा की याद में रहने का बार-बार अभ्यास करेंगे। दूरादेशी का दूसरा अर्थ है त्रिकालदर्शी बनना। बाबा ने हमें तीसरा नेत्र दिया, हमें त्रिकालदर्शी बनाया। हम पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर को जानते हैं, हमें ये नॉलेज मिली है, हम ब्राह्मण सो देवता बनेंगे। जब हम इस स्मृति को बार-बार इमर्ज रखते हैं तो बाबा ने कहा तुम्हें अभी ज्ञान है कि अभी राज, राज्य और धर्म की स्थापना हम कर रहे हैं, तो खुशी होनी चाहिए।
धर्म की स्थापना, इसका अर्थ है जो धारणाएं हैं, आत्मा के निजी गुण हैं, उसको कर्म में यूज करना, उसको बोलते हैं धर्म की स्थापना। तो आत्मा का स्वधर्म ही शांत स्वरूप, प्रेम स्वरूप, आनंद स्वरूप, इसका अभ्यास करना है। दूसरा, राज्य की स्थापना हो रही है तो श्रीमत पर राज्य की स्थापना हो रही है, तो जो बाबा श्रीमत देते हैं उसको अपने जीवन में धारण करना। और राज्य की स्थापना का दूसरा अर्थ है स्वराज्य अधिकारी बनना, कर्म इंद्रियों का राजा बन करके कर्म इंद्रियों को यूज करना। तो एक की मत पर चलना है, तो इसको दूसरा अपनी कर्म इंद्रियों का राजा बनना है। तो इसी तरह धर्म और राज्य की स्थापना में हम बाबा के सहयोगी बनेंगे। दूसरा है महावीर बनना। महावीर बनना, बाबा ने कहा जो गालियाँ मुझे पड़ी है, तुमसे जास्ती गाली मुझे खानी पड़ी है, तुम्हें भी खानी है, क्योंकि तुम भी बाप के साथी हो, तुम्हें कलंगीधर बनना है, तो इससे डरना नहीं है। तो महावीर बन करके माया जीत बनना है, ज्ञान के अस्त्र शस्त्र को यूज करके विजयी प्राप्त करनी है, सदा ही लाइट स्वरूप रहना है। तो महावीर की विशेषताएं सदा ही मन में बाबा की याद रहे, तब हम माला का दाना बन सकते हैं। ओम शांति।